महिंद्रा टैक्टर्स इंटरनेट की पार्षाला में आपका सौगत है पिशे है जी मेल का खाता खोलने के लिए सबसे पहले अपने कम्प्यूटर या मोबाइल पर इंटरनेट चालू करें उसके बाद दाई तरफ सबसे उपर के कॉलम में जी मेल टाइप करेंगे जिससे जी मेल का बॉक्स आपकी स्क्रीन पर खुलेगा सबसे नीचे बने एक बॉक्स पर क्लिक करने से सभी भाषाओं की एक लिस्ट खुल जाएगे खाता बनाएं शब्द पर क्लिक करें सबसे पहले अपना नाम, पहले कॉलम में अपने नाम का पहला शब्द और दूसरे कॉलम में अंतिम शब्द अब आप अपना उपभोग करता नाम यानि की वो नाम जिस नाम से आपको अपना इमेल एड्रेस बनाना है जिसे अंग्रेजी में यूजर आइडी कहते हैं यूजर आइडी पूरी होने के बाद आपको अपने पासवर्ट का चुनाव करना होगा जिसमें कम से कम आठ अक्षर होने चाहिए पासवर्ट को नीचे लिखे कॉलम में दुबारा लिखें अपना पासवर्ट हमेशा याद रखें और गोपनिये रखें इसके बाद अपने जन्म के महीने, दिन और साल की जानकारी दिये गए कॉलम में भरें इसके बाद नीचे के कॉलम में अपने महीला या पुरुष होने की जानकारी भरें इसके बाद ये कॉलम जिसमें तिरंगे की छोटी सी फोटो होगी इस कॉलम में अपना फोन नमबर लिखें इसके बाद Google द्वारा दिया गया एक नमबर नीचे दिये गए कॉलम में भरना होगा Google की सेवा शर्टों के कॉलम में क्लिक करना होगा इसके बाद आप नीले बॉक्स पर क्लिक करेंगे बस Google अब आपके खादे को चेक यानि की जांच करना चाहता है कि कहीं कोई जानकारी छूटी तो नहीं जैसे कि इस कॉलम में फोन नमबर नहीं लिखा हुआ था इसलिए इसमें जैसे ही मुबाइल नमबर भरेंगे उसके बाद आपको मुबाइल पर कोड मगाने के लिए विकल्प देना होगा जैसे कि मान लीजिए यदि आपने टेक्स्ट संदेश के विकल्प पर क्लिक किया है तो एक कोड आपके मुबाइल पर SMS यानि की संदेश के रूप में आएगा इसके बाद जैसे ही आप नीले रंग के बॉक्स जिस पर जारी रखें लिखा है उस पर क्लिक करेंगे आपका इमेल खाता खुल जाएगा बढ़ाई हो अब आप जी मेल पर इमेल के जर्गे बात कर सकते हैं यदि आप नाया संदेश भीजना चाहते हैं तो बाइं तरफ लिखें के कॉलम पर क्लिक करें फिर उस साथी का इमेल पता लिखें जिसको संदेश भीजना है फिर विशय के कॉलम में बाचीत के विशय को एक या दू शब्दों में लिखें फिर अपना संदेश नीचे दी गई जगह पर टाइप करें अब आप अपने साथी को ये संदेश भीज सकते हैं अब यदि आपको अपने पास आए संदेश पढ़ने हैं सभी आने वाले संदेशों की सूची खोल लें इसके बाद उस संदेश पर क्लिक करें जिसे आप पढ़ना चाहते हैं यदि आप जवाब देना चाहते हैं तो संदेश के नीचे लिखे उत्तर दें कॉलम पर क्लिक करें ऐसा करने से आपके उत्तर लिखने की जगह बन जाएगी फिर अपना संदेश नीचे दी गई जगह पर टाइप करें अब आप अपने साथ ही को ये संदेश भेज सकते हैं अब यदि कोई फोटो या कंप्यूटर में मौजूद दस्तावेज आपको भेजना है तो संदेश की जगह के नीचे अटैच नाम के कॉलम पर क्लिक करें फिर उस दस्तावेज को चुनें जिसे आप अपने संदेश के साथ जोड़ना चाहते हैं फिर जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे वो दस्तावेज या फोटो आपके संदेश के साथ अटैच हो जाएगी यानि की जुड़ जाएगी अब आप अपने साथी को ये संदेश भेज सकते हैं धन्यवाद